बहुत दिनों से कुछ बच्चे लगातार डाउट में थे कि सर हमें 2025 में नहीं 2026 में एग्जाम देना है। तो उन बच्चों के लिए फुल एंड फाइनल स्ट्रेटजी, इसके अलावा अब और कुछ नहीं। देखो, या तो आप बार-बार केवल स्ट्रेटजी वीडियो को ही देखिए, स्ट्रेटजी ही बना लीजिए, या एक किसी चीज को पकड़िए, उसको समझिए और उसी को फुल एंड फाइनल खत्म करिए। या तो आपका प्लान है कि आप पंचवर्षीय योजना बनाइए, लगातार स्ट्रेटजी समझते रहिए 24 महीने की, 8 महीने की, 10 महीने की, 12 महीने की, और या तो एक बार बैठो यार और समझकर खत्म कर लो। तो अगर वो समझना है तो आपको ये स्ट्रेटजी फॉलो करनी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं बार-बार समझिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये हर बच्चे के लिए परफेक्ट है, ये सामान्य बच्चों के लिए परफेक्ट है। लगभग लगभग 80 से 90% बच्चों के लिए ये जो आ, पूरा का पूरा जो प्लान मैंने बनाया है आज, ये उनके लिए परफेक्ट है। कुछ बच्चे जिनकी क्षमता और अधिक है या कुछ बच्चे जिनकी क्षमता और कम है, उस हिसाब से वो उनको चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन कुछ माइन्यूट चेंजेस ही करिएगा, क्योंकि ये कुछ लंबे समय की जो प्रक्रिया है, है ना, उससे निकाला गया एक गूढ़ रहस्य है। ये वो है जो सागर मंथन के बाद जो अमृत निकला है, ये वो है। बस इसी तरह से इसको समझते हुए चलिएगा। तो जब हम बात कर रहे हैं, इसको हमने यहां पर 24 महीने का प्लान बनाया हुआ है, 24 मंथ्स प्लान है, जिसको हमने चार अलग-अलग फेजेस में डिवाइड किया हुआ है। अब वो चार अलग-अलग फेजेस क्या हैं, उसमें हमने यहां पर ऐसा नहीं रखा हुआ है कि प्री, फिर मेंस और फिर तैयारी करना है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप पहले प्री क्वालिफाई कर लो फिर 3 महीने के लिए भागो जल्दी से, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यहां पर आपको प्री भी देखने को मिलेगा, यहां पर आपको प्रीलिम्स के लिए भी तैयारी हो रही है और प्रीलिम्स के लिए लगभग 5 से 6 बार रिवीजन होना है। मेंस की आंसर राइटिंग, ऑप्शनल की तैयारी, ये सभी साथ में ही करनी है आपको इसी 24 महीने के अंदर। और क्यों 24 महीना? अगर 26 में एग्जाम दे रहे हैं तो आपके पास अभी समय है, तो आपको रिलैक्स नहीं होना है, लेकिन आपको अपनी अपनी तैयारी को एक रणनीति के तहत करना है। मैंने आपको कई बार बताया है इसको, अक्सर मैं क्लास में बच्चे बच्चों से बोलता रहता हूं कि ये एक मानने वाली बात है कि ये दुनिया के सबसे टफेस्ट एग्जाम में से एक है। बिल्कुल है, क्यों नहीं है? है, गलत नहीं है कि ये टफेस्ट एग्जाम में से एक है, लेकिन ये one of the easiest exam भी है। क्यों है? क्योंकि इसकी एक स्पेशल रणनीति है। यहां पर पता है कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। अगर आपको क्या पढ़ने से ज्यादा आपको यह पता हो जाए कि क्या नहीं पढ़ना है तो जीवन आसान हो जाएगा। क्योंकि पढ़ना तो है, क्या नहीं पढ़ना है उसको आप किनारे कर देंगे, तो जो पढ़ना है केवल आप उसको पढ़ेंगे। और ये कौन बताएगा? ये आपको बताएगा स्ट्रेटजी। तो यहां पर हमने इसको चार अलग अलग क्रम में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहले यहां पर हम जो कोर सब्जेक्ट्स हैं उसको अभी हम समझेंगे, और उसके साथ में हम एक Optional सब्जेक्ट को भी जो आपकी इच्छा हो आप उसको लेकर चल सकते हैं। अब यहां पर एक बार डाउट आएगा, अभी हम लोग यहां पर समझेंगे कि Optional सब्जेक्ट कैसे चुनना है, क्या चुनना है, सर हम क्या लें। अक्सर बच्चे डाउट में रहते हैं, छोटे हैं ना, डाउट बने रहेगा दिमाग में। तो उन बच्चों को यहां पर अभी इसी क्लास में, क्लास के एंड तक बने रहिएगा, आपको समझ में मैं आपको एकदम चीजों को ट्रांसपेरेंसी के साथ आपको क्लियर हो जाएगा दिमाग में। और अगर नहीं हो रहा है क्लियर तो इसी चैनल के, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स पर आप हमसे बात कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलीग्राम चैनल दे रखा है, वहां पर आप हमसे पूछ सकते हैं कुछ भी कि सर ये चीज समझ में नहीं आई, ठीक है ना। फिर फेज टू में हम क्या करेंगे, हम लोग कुछ मेंस की जो बचे हुए टॉपिक्स हैं उसको हम देखेंगे, कुछ बचे हुए सब्जेक्ट्स हैं उसको हम देखेंगे, और उसके बाद फिर हमारा कोर रिवीजन होगा, साथ में Optional का रिवीजन होगा, और फिर आखिरी के दो महीने लगभग 22 महीने की तैयारी के बाद, या अगर हम कहें 21 महीने की तैयारी के बाद, लास्ट के 2-3 महीने आपको सब कुछ छोड़ देना है और प्रीलिम्स पर फोकस हो जाना है, क्योंकि भले ही ये इसके नंबर ऐड नहीं होते हैं ये, लेकिन प्रथम सीढ़ी यही है प्रीलिम्स। अगर प्रीलिम्स ही क्वालिफाई नहीं होगा तो ये सब कुछ फेल हो जाएगा। तो तीन महीने का मैं समय दूंगा इस, इस, इसके लिए, जहां पर आपको ये प्रीलिम्स ओरिएंटेड चीजों को देखकर चलना है। अब यहां पर हमने जो बात, हमने यहां पर कुछ चीजों को रखा हुआ है, जैसे सबसे पहले कि सर सबसे पहले हम शुरू क्या करें। <clears throat> देखिए जो कोर सब्जेक्ट्स हैं वो कौन-कौन से हैं। यहां पर कोर सब्जेक्ट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो हैं ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, और साथ में हिस्ट्री। हिस्ट्री को हम अलग से इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हिस्ट्री एक विराट सब्जेक्ट है, एक बड़ा सब्जेक्ट है, और अक्सर लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। कुछ बच्चों को तो यह भी नहीं पता होता है कि शुरुआत कहां से करनी है। हिस्ट्री का मतलब फिर वो वही समझते हैं कि उठाओ हड़प्पा से और 1964 तक की पूरी कहानी पढ़ डालो, यही है इतिहास। World history date, world, world history की तरफ वो पहुंचते ही नहीं है। तो यहां पर जब हम स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं तो मैंने कई बार आपको, या मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको सिलेबस मिल जाएगा, या सीधे जाकर आप मेरे ऊपर भी डिपेंडेंट मत रहिए, आप जाकर सीधे आयोग से, लोक सेवा आयोग, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर जाकर सीधे आप सिलेबस को पहले डाउनलोड करिए और सबसे पहले आप सिलेबस देखो कि बेटा जी पढ़ना क्या है, है ना। इस सिलेबस को समझो पहले आप, और एक बार आपने सिलेबस को देख लिया, चीजें कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई, बस फिर आपकी तैयारी शुरू, ठीक है ना। ये मैं तैयारी जो मैं मान के चल रहा हूं, ये 15 सितंबर के आसपास से आप तैयारियों को, अभी उससे पहले आप अगर चीजों की शुरुआत कर चुके हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा है, तब तो बल्ले बल्ले है आपका। और अगर नहीं किया है तो ये तैयारी आप उससे पहले अपने संसाधनों को जुटाइए और फिर तैयारी करना शुरू करिए। तो ये मान के चलिए कि इसको हम लगभग 15 सितंबर से हम मान के चल रहे हैं कि यहां तक इस दिन से आप तैयार करना शुरू कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको कब, क्या कवर करना है, आपको खत्म करना है ज्योग्राफी, ठीक है ना। ये आपके कोर सब्जेक्ट्स हो चुके हैं, साथ ही में पॉलिटी और साथ ही में इकोनॉमिक्स साथ में लेकर चलना है। जब ये तीन चीजें हो रही हैं उसी समय पर आग अगर आपके पास ये 80% तक लगभग पूरा हो रहा है, जब ये अभी हिस्ट्री मत छूइएगा, क्योंकि अगर हिस्ट्री टच कर ली तो बच्चे मेरे फिर ये सब चीजें छूटनी शुरू हो जाएंगी, फिर इसको उठा नहीं पाओगे आप, क्योंकि बड़ा सब्जेक्ट है ये हिस्ट्री, उलझ के रह जाओगे इसी में। तो ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स कवर किया। अब आगे बढ़ो हिस्ट्री। जब ये 80% हो जाए, अब आप कवर करोगे हिस्ट्री को, और हिस्ट्री पर अब आप पूरा समय दोगे।
फुल कवरेज करोगे। क्या सर केवल यही चीज? नहीं, यहां पर एक ऑप्शनल भी आप चुन लोगे। इसीलिए मैंने आपको पंद्रह दिन का समय दिया हुआ है। आज की तारीख से जिस दिन आपको वीडियो ये मिल रही है उस दिन को मैं यहां से आज की तारीख से अभी मेरे पास दस दिन है, हम पंद्रह सितंबर से इसकी गारंटी लेके चल रहे हैं, तब तक आप संसाधनों को जुटाइए, जो कुछ मिल रहा है वो समझिए, पढ़िए, और अगर पढ़ लिया है तो वेल एंड गुड, फिर तो आपके पास और समय है। तो फिर ऑप्शनल की बात उठी, ऑप्शनल भी यहां पर आप समझ सकते हैं। ऑप्शनल चुनने के जो, जब आप चुन रहे हैं तो उसको ऐसे चुनना है कि पहली बात आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। मैं यहां लिख दे रहा हूं, ऑप्शनल चुनने के लिए पहला, पहली जो शर्त होती है वो होती है आपका इंटरेस्ट, आपकी रुचि क्या है। अगर आप, आपने graduation में कोई सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है तो आप उन्हीं में से चुनिए, ये तो, ये, ये तो पहली प्रायोरिटी होगी। लेकिन अगर आपने, आपको कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स लेने हैं, खासतौर से हमारे जो इंजीनियर्स बच्चे हैं, जो बीटेक वाले बच्चे हैं, जो टेक्निकल बैकग्राउंड वाले बच्चे हैं, उनको सब्जेक्ट्स मिल नहीं पाते हैं ह्यूमैनिटीज के, तो उनको एक सब्जेक्ट चुनना पड़ता है जो उनका, जिसमें उनका अपना इंटरेस्ट होता है। इट कैन बी एनीथिंग, वो कुछ भी हो सकता है। दूसरा, स्टडी मटेरियल अवेलेबल है कि नहीं, और तीसरा स्कोर, कि वो स्कोरिंग है कि नहीं। आपको यह भी देखना है कि वो स्कोरिंग भी है कि नहीं, यह भी आपको समझ के चलना है। तो पहला इंटरेस्ट, दूसरा स्टडी मटेरियल, तीसरा स्कोरिंग होनी चाहिए। अगर ये सब चीजें मिल रही हैं आपको तो yes, you are ready for your optional. उठा लीजिए, समय आ चुका है पढ़ने का। तो जब पढ़ने का समय आ रहा है तो यस, यहीं पर मैंने अगस्त टू मई लिखा हुआ है, लेकिन यहां से आप इसी को सितंबर भी मान सकते हैं, <clears throat> है ना, सितंबर भी मान सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा डिले हो गई है इस वीडियो को, तो यहां से आप सितंबर को लेकर चल सकते हैं। उस समय पर आप यहां पर देख पा रहे हैं कि हर सब्जेक्ट को हमने लगभग लगभग साठ दिन दिए हुए हैं। हर सब्जेक्ट को लगभग लगभग हमने यहां पर साठ दिन दिए हुए हैं। ये कोर सब्जेक्ट्स हैं आपके, ठीक है ना, ये आपके कोर सब्जेक्ट्स हैं। कौन कौन से हैं आप देख पा रहे हैं, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर है। ये सभी को साठ दिन का हम समय दे रहे हैं। अगर हो चुका है आपका तो फिर तो बहुत अच्छा है, आप इसको इसी दिन में फिर से दोबारा रिवाइज कर सकते हैं। पहला रिवीजन यहीं से स्टार्ट हो गया, और अगर नहीं किया है आपने तो आप शुरू करिए।
ये स्ट्रेटजी, ये जो मैं बता रहा हूं आपको, ये मैं मान के चल रहा हूं कि प्रत्येक दिन आप कम से कम पांच से छह घंटे पढ़ रहे हैं, और अगर कोई बच्चा ज्यादा पढ़ रहा है तो फिर ये जो साठ दिन का समय दे रखा है, ये कहिए तो पचास दिन में पूरा हो जाए कोई भी एक सब्जेक्ट जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जो आपने पहले से पढ़ के रखा हो, जो अब हो सकता है कि इसमें से कोई एक सब्जेक्ट आपने <clears throat> अपने graduation में पढ़ लिया हो तो आपको आता है, वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया। तो इस इस समय पर ये साठ दिनों में, साठ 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 साठ, ये साठ दिनों में, अब इसको ऐसे मत समझना कि सर साठ साठ तो क्या मतलब केवल साठ दिन में ज्योग्राफी ही पढ़ेंगे, नहीं, हर एक को एक ही दिन में अलग अलग चीजों को पढ़ना है। ऐसा नहीं कि केवल साठ दिन बैठे तो साठ दिन उठा के फिर यही पढ़ डाले, तो एक महीना, दो, जो चार, दो छह, दो आठ, आठ महीना तो निकल गए। ऐसा नहीं होगा। आपको दो दो सब्जेक्ट को शुरू करके चल करना है। दो दो सब्जेक्ट को शुरू करिए, ठीक है ना, दो दो सब्जेक्ट को शुरू करिए, ठीक है ना, दो दो सब्जेक्ट को शुरू करिए और फिर आप साथ में रिवाइज करते हुए चलिए। सेकंड प्रायोरिटी वाले सब्जेक्ट्स पर आएंगे। जब हम सेकंड प्रायोरिटी वाले सब्जेक्ट्स पर आएंगे तो वो है आपके एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक। एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक। अब यहां पर चीजें का, का, क्या समझ में आ रहा है आपको? सर इसको तो आपने सेकंड प्रायोरिटी पर रखा, बिल्कुल रखा बेटा सेकंड प्रायोरिटी पर। वैसे तो पेपर थ्री पूरा का पूरा यहां से कवरेज हो रहा है, लेकिन सेकंड प्रायोरिटी पर रखने का मतलब ही हो जाता है कि ये वाकई सेकंड प्रायोरिटी वाला मामला है, इसमें फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है। फर्स्ट प्रायोरिटी पहले इसको खत्म कर लो, ये खत्म हो गया तो भेजा हल्का हो जाएगा, दिमाग थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा यार कि चलो अच्छे सब्जेक्ट्स को हमने कवर कर लिया, क्योंकि टफ है, टाइम लगता है इसमें। जबकि इसमें क्या है ना, इसमें अगर आपने इनको इन सब, जैसे आपने ज्योग्राफी पढ़ ली, अब आपने ज्योग्राफी अगर पढ़ ली तो समझ के चलो कि एनवायरनमेंट जो है ना वो काफी हद तक चीजें आपको अब समझ में आना शुरू हो जाएगा। <clears throat> डिपेंडेंसी है। साइंस, हाँ साइंस में यहां पर आपको हमने केवल तीस दिन दे रखे हैं, थर्टी डेज दे रखे हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर आपको यह समझ के चलना है कि you have to only focus on tech, tech पर फोकस करना है। यहां पर जनरल साइंस की भीड़ में मत घुसिएगा। लेकिन कुछ बच्चे जिनके साइंस बहुत खराब है, जो जिनको बेसिक्स भी नहीं है, तो वो केवल उस चीज का पोर्शन उठाएंगे जो कि उनको टेक में हेल्प करेगा। जैसे जैसे कि अगर हमें बायोटेक्नोलॉजी पढ़ना है तो जब हम बायोटेक्नोलॉजी पढ़ने जा रहे हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बायोटेक्नोलॉजी आपका एक बड़ा यूनिट बनता है, जैव प्रौद्योगिकी कहते हैं उसे हम। जब आप जैव प्रौद्योगिकी पढ़ रहे हैं या बायोटेक्नोलॉजी पढ़ रहे हैं, उस टाइम पर आपको बायो के खासतौर से सेल से के कुछ बेसिक आइडिया होनी चाहिए कि कोशिकाएं क्या हैं, कोशिकाओं के जो कोशिकांग हैं वो क्या हैं, जो सेल ऑर्गेनेलीज हैं वो क्या हैं, न्यूक्लियस में क्या हो रहा है, डीएनए क्या है, आरएनए क्या है। तब आप डीएनए या आरएनए से संबंधित चीजों की टेक्नोलॉजी को आप समझ पाएंगे। आपको बेसिक फिजिक्स आनी चाहिए। बेसिक केमिस्ट्री का यहां पर कोई कोई खास रोल नहीं होता है, तो केमिस्ट्री को यू कैन जस्ट आप उसको आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन एनवायरमेंट में कुछ फंडामेंटल चीजें हैं, वो भी आपको दिमाग में लेकर चलना है। ये जो पूरा सब्जेक्ट है ये आपका करंट से रिलेटेड सब्जेक्ट है, ये आपका करंट से रिलेटेड सब्जेक्ट है। अच्छा, अब सर अब क्या करना है? एक एक महीना यहां पर दे दिया आपने। अच्छा चलो मैं एक बार एक बार मैं ये मान के चलूं, अभी मैं कैलकुलेट कराऊंगा आपको, लेकिन चलिए एक बार मैं मान के चल रहा हूं क्योंकि ये 24 महीने का प्लान दिया है, तो चलिए मैं मान के चल रहा हूं कि ये आपने अकेले अकेले किया है कि 60 दिन केवल आपने ज्योग्राफी ही पढ़ी। वैसे ऐसा करना नहीं चाहिए, लेकिन चलो मैंने मान लिया एक बार कि अगर आपने 60 दिन ज्योग्राफी पढ़ी तो दो महीना, दो महीना, दो महीना और दो महीना, आठ महीने आपने कोर सब्जेक्ट को दे दिया। दस, नौ और दस, दस महीने अभी आपके पूरे हो गए और दस महीने में आपका जो कोर सब्जेक्ट्स हैं, चाहे वो पेपर वन वाला, टू वाला या थ्री वाला, हाँ पेपर फोर नहीं अभी हम पहुंचे हैं, लेकिन वो पूरा हो चुका है। इसी के साथ में आपको ऑप्शनल चीजों को लेकर, ऑप्शनल जो सब्जेक्ट हैं उसको लेकर चलना है लगभग दो से तीन दिन एक हफ्ते के अंदर। ऐसा नहीं कि डेली करने बैठ जाओ, नहीं, डेली नहीं पढ़ना है, दो से तीन दिन एक हफ्ते के, हर हफ्ते में दो से तीन दिन यहां पर यहां पर चीजों को पढ़ना है। अब यहां पर इस चीज को समझ के हुए चलना है कि यहां पर हर चीज की मेंस आंसर राइटिंग आप करते हुए चल रहे हैं, मेंस आंसर राइटिंग करते हुए चल रहे हैं आप। ये नहीं कि केवल पढ़े डाल रहे हैं, पढ़े डाल रहे हैं, पता लगा ज्योग्राफी पढ़ा, ज्योग्राफी के बाद पॉलिटी में आए तो ज्योग्राफी साफ, पॉलिटी के बाद इकोनॉमिक्स में आए तो पॉलिटी साफ, और इकोनॉमिक्स के बाद अगर हिस्ट्री में आ गए तो भैया मेरे सब कुछ साफ। ये गलती मत करिएगा। स्ट्रेटजी है, इसको स्ट्रेटजी वाइज ही फॉलो करिएगा, अक्षरशः फॉलो करिएगा। मैंने आपको शुरुआत में बताया कि 80 से 90 प्रतिशत लोगों के लिए ये एकदम फिट बैठेगा।
हाँ, 10 से 15% बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी कुछ अपनी चीजें होती हैं, वो भी इसमें हल्के फुल्के कुछ बदलाव करके दे कैन फॉलो इट। तो यहां पर उस चीज को यहां पर कवर करते हुए समझकर चलना है। अच्छा, अब हम आकर फेज टू पर जा रहे हैं। जब हम फेज टू की बात कर रहे हैं, अब फेज टू का जो समय है वो मई पूरा हो गया, जून से अक्टूबर का समय है। और ये वो समय है जो कि जो टिपिकल मेंस के सब्जेक्ट हैं, चाहे वो नीति शास्त्र एथिक्स हो, भारतीय समाज सोसाइटी हो, सोशल जस्टिस सामाजिक न्याय या गवर्नेंस, अंतरराष्ट्रीय संबंध इंटरनेशनल रिलेशंस हो, या इंटरनल सिक्योरिटी हो, या जो भी टॉपिक्स जो जो पहले के फेज में नहीं पूरे हो पाए हैं उनका रिवीजन करने का समय है जून से लेकर अक्टूबर का। मतलब जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर कवर करता है ये पांच महीने का समय। पांच महीने का समय और यहां पर चीजें पूरी हो गई हैं। इसमें उन चीजों को रिवाइज करना है, फेज वन का रिवीजन है इसमें। ये जो समय है ये फेज वन का रिवीजन भी करते हुए चलना है आपको। आप चाहे वीकली कर रहे हैं, चाहे आप पर डे कर रहे हैं, लेकिन एक घंटा या आधा घंटा आपको हर दिन फेज वन के अलग अलग सब्जेक्ट्स को रिवाइज करते हुए चलना है। क्योंकि यहां पर ये जो है ये टिपिकल मेंस टॉपिक है। अब इसमें से इंपॉर्टेंट क्या है, समय क्या लेगा, ये समझते हैं। देखिए, एथिक्स हो गया, अंतरराष्ट्रीय संबंध हो गए, ठीक है ना, और गवर्नेंस का पोर्शन हो गया। ये तीन सब्जेक्ट जो हैं, एथिक्स, इंटरनेशनल रिलेशंस और गवर्नेंस, ये तीन सब्जेक्ट समय लेंगे। जब समय लेंगे तो समझना भी पड़ेगा कि क्या करना है, कैसे करना है, तो इस चीजों को समझना पड़ेगा। तो इन पांच महीनों में तीन महीना आपको इसी पर देना है, ये तीन सब्जेक्ट को, ठीक है ना, एथिक्स, गवर्नेंस और इंटरनल इंटरनेशनल रिलेशंस, अंतरराष्ट्रीय संबंध। उसके बाद बचे हुए दो महीने में इसका रिवीजन और साथ में नए सब्जेक्ट का। तो अब आप देख रहे हैं कि पहले चरण में जो कुछ हमने बताया, यहां पर पहला रिवीजन हो चुका है साथ में ही, और दूसरा रिवीजन आप जब फेज टू समय स्टार्ट हुआ, जून से लेकर अक्टूबर का, तब स्टार्ट हो चुका है।
तीसरे फेज की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहां पर जो तीसरा फेज समझ में आ रहा है वो है नवंबर से फरवरी का समय। अब ये वो समय है जब समेटने का समय है, ये वो समय है जब आप चीजों को समेट रहे हैं। जो कोर सब्जेक्ट्स थे उसको, उसको अपने रिविजन्स, किसी दूसरे इंस्टीट्यूट के रिविजन्स, कहीं से भी आप उसको उठा चुके हैं, उस पर पीवाईक्यूज करना शुरू कर चुके हैं आप। पीवाईक्यूज का मतलब हो गया मेंस के लिए भी और प्री के लिए भी। मेंस और प्री दोनों के लिए आपने पीवाईक्यूज करने शुरू कर चुके हैं। पी, जो भी प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं वो करना शुरू कर चुके हैं आप। अच्छा, यहां पर एक चीज समझिएगा, यहां पर इसको मैंने फेज थ्री में रखा है। ये यहां पर एक शब्द लिखा है मैंने, प्रैक्टिस पीवाईक्यूज। प्रैक्टिस तो यहां पर करना है आपके पीवाईक्यूज को, लेकिन सबसे पहले फेज वन में ही आपको पीवाईक्यूज को पढ़ लेना है एक बार। जो पंद्रह दिन का आपको समय मिल रहा है उस समय पर इसको पढ़ लेना है। पढ़ने से क्या होगा, आपको यह पता चल जाएगा कि चीजें क्या है और क्या नहीं है। साथ में अगर आपको कोई मेंटर है आपके पास, कोई आपको बता पा रहा है, चुनना बड़ी बात है, किसी इंस्टीट्यूट से आप जुड़े हुए हैं, आप NIRNAY IAS से जुड़े हुए हैं, आप हमसे, हमारी फैकल्टी की जो लॉबीज हैं, जो हमारे मेंटर्स, सुपर मेंटर्स बैठे हुए हैं आपके साथ, अगर आप उनसे जुड़े हुए हैं तो आपका जीवन जो कि कष्टमय था अब वो समाप्त हो चुका है। आपका जीवन लगभग लगभग नब्बे प्रतिशत तक संभल चुका है। तो आप रिलैक्स हो सकते हैं, क्योंकि यहां पर हर चीज का रिवीजन सही समय सही टाइम पर हो रहा होता है। उसी के साथ ऑप्शनल का फुल रिवीजन भी करना है आपको। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, चार महीने में रिवाइज नहीं कर पाओगे? बिल्कुल कर लोगे। ये समय है फोर मंथ्स का, यहां पर रिवीजन करने का समय है, ये कंप्लीट रिवीजन और हो जाएगा। ये समझिएगा, यहां पर कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। अच्छा, आखिरी में आ रहा हूं मैं, जब हम आ रहे हैं फेज फोर पर, उससे पहले कुछ चीजें यहां पर समझनी पड़ेंगी। सर अभी तक आपने, आप पूछोगे ना, सर अभी तक आपने सीसैट का नाम नहीं लिया, अभी तक आपने current affairs का नाम नहीं लिया, अभी तक आपने आंसर राइटिंग का नाम नहीं लिया। बच्चा मेरे, आंसर राइटिंग शुरू कर चुके हैं आप, फेज वन से ही आप आंसर राइटिंग शुरू कर चुके हैं। उसको, उसको समझने की, उसको करने की कोई समस्या ही नहीं है, आपने वो शुरू कर दिया है, ठीक है ना। समय है आपके पास, तो तीन से चार आंसर आपको पर वीक लिखना है। रही बात सीसैट की, अब सीसैट में क्या करना है? सीसैट जो है ये आप उठा सकते हैं लगभग नवंबर के बाद से। अच्छा, मैं ये नहीं कहूंगा कि सर क्या नवंबर के बाद ही पढ़ना है, नहीं, आप पहले से पढ़िएगा, आप इसको पहले से ही पढ़ के चलेंगे और आपका जीवन थोड़ा सा आसान भी हो जाएगा, क्योंकि इसी चैनल पर NIRNAY IAS के सारांश गुप्ता सर आपको सीसैट पढ़ा रहे हैं अभी से, तो जीवन आपका वहीं पर आसान हो जाएगा। मैं आपको ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं अभी से ही, रिवीजन आपका अभी से चल रहा है, आंसर राइटिंग आपकी अभी से ही चल रही है, जीवन ऑटोमेटिकली आसान हो जाएगा आपका अगर आप जुड़े हुए हैं और आप पढ़ रहे हैं। जैसे current affairs की बात करें तो current affairs इसी चैनल पर प्राची मैम पढ़ा रही हैं आपको, बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश में चल रहा है वो, ठीक है ना, और डेली कर, डेली का न्यूज एनालिसिस हो रही है वहां पर। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अब यहां पर यह समझते हुए चलना है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप हमारे से जुड़िए तभी बात करिए, ये एक जेनरिक बच्चों के लिए समझना है। यहां पर एक जेनरिक अप्रोच हम लेके चल रहे हैं उन सभी बच्चों के लिए जो हमारे, हमारे साथ हैं या हमारे साथ नहीं हैं, उन वो भी इससे इसका फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि ये जो क्लासेस होती हैं हमारी current affairs की, ये यूट्यूब पर ही हो रही हैं और आप इसको डेली एनालिसिस कर सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं यहां पर। तो ये चीज जो है, ये चीज पहले से शुरू हो जाती है आपकी साइमल्टेनियसली, ठीक है ना। तो अब आपको ये समझते हुए चलना है कि पहले अटेम्प्ट के में ही Abhishek Sir की स्ट्रेटजी निकाल के चलना है या दूसरे तीसरे अटेम्प्ट में फिर आपको सत्यानाशी करनी है अपनी। तो ये चीज आपको समझ के चलना है। मैं फिर से बता दे रहा हूं एक बार आपको, चार महीने की स्ट्रेटजी है, सॉरी चार फेज की स्ट्रेटजी है, चौबीस महीने की में समझना है। अभी तक अब आप यहां पर समझ पा रहे हैं कि अभी तक मैंने यहां पर जो, जो, जो कुछ भी समझाया है, अभी भी हम अट्ठारह से उन्नीस महीने पर हैं। बाकी के चार से पांच महीना, चार महीना मैं लेके चल रहा हूं, चार महीने आपको कवर करनी है आपकी एनसी, आपका प्रीलिम्स पर फोकस रखना है, जो कुछ पढ़ा है उसको रिवाइज करना है।
मैं बार बार कह रहा हूं, हर बार हर नई स्ट्रेटजी को मत फॉलो करिए, एक किसी को समझिए, एक किसी का फॉलो करिए और उसको पकड़कर बैठ जाओ, क्योंकि ये समय आपका है। इसी कड़ी में मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे ऐप पर, NIRNAY IAS के ऐप पर मैं अभिषेक मिश्रा आपको डेली मैपिंग सेशन लेके चल रहा हूं यहां पर मंडे टू सैटरडे। ये फ्री है, ये इस, इसमें कोई आपको, जैसे आप अभी यहां पर वीडियो देख रहे हैं वैसे ही आपको हमारे ऐप पर आकर इस क्लासेस को देखनी है। अच्छा, लिंक कहां मिलेगा? वो आपको NIRNAY IAS के ऐप पर ही मिल जाएगा। जो सुपर हमारा Testbook NIRNAY IAS का ऐप है वहां पर ही आपको देखने को ये मिल जाएगा। और अगर नहीं मिल रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम चैनल दे रखा है, Abhishek Sir underscore Testbook. आप उस चैनल से जुड़कर आपको।